हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है यहाँ पे इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया। इंडिया का ओपनिंग गेम होगा ये इस वर्ल्ड कप का एक बहुत ही बड़ा गेम हम सबके लिए, एंड ये मुकाबला होगा in Chennai at the M A Chidambaram Chepauk. So this game I know आप एक्सपेक्ट करेंगे कि स्पिन होगा या क्या होगा इस पिच के साथ, वो होगा सबसे इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट पार्ट। उसके अलावा बहुत सारे बड़े Matchups, किन बड़े प्लेयर्स को आप ड्रॉप कर सकते हो ऐसे ट्रैक पे, ये सब हम डिस्कस करेंगे आगे। सो इंश्योर कि आप वीडियो के एंड तक बने रहे and like comment and share जरूर करेगा। मेरी विन प्रेडिक्शन इस गेम के लिए, I think India will be strong favourites based on the conditions, but हमें याद है कि कुछ ही महीनों पहले इंडिया और ऑस्ट्रेलिया यही कंडीशन में मिली थी एट the Chepauk, and तब ऑस्ट्रेलिया उन पर भारी भारी पड़ी थी। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि it will not be a one sided game, क्योंकि हमें पता है कि बड़े टूर्नामेंट्स में ऑस्ट्रेलिया भी ऑल आउट आते हैं। सो, मेरी जो स्ट्रैटेजी रहेगी फॉर इन्वेस्टमेंट वो भी सिमिलर रहेगी। एक बहुत बड़ा गिव अवे इस गेम में MyMaster11 पे, तो इंश्योर आप साइन अप कर लें with the link in the description, and obviously multiple team से ज्वाइन करिए ताकि आपके चांसेस बढ़े एंड कुछ जाएगा नहीं एज रुपीज जीरो एंट्री फी। उसके अलावा मिनी जीएल्स आप खेल सकते हो on the following apps and Exchange22 पर जरूर साइन अप करिए, वहां आपको मिल जाएगा rupees fifty real cash directly on sign up. So ensure that you sign up right away. And remember कि Fantasy Cricket Pro on Telegram and Twitter, यहीं पे मिलेंगे आपको final teams updates, and join करिएगा with the link in the video description ताकि आप कोई भी फेक चैनल से ना जुड़े। तो अब चलते हैं आज के वेदर रिपोर्ट की तरफ। एक क्लियर एंड सनी एक्सपेक्टेशन है यहाँ पे, काफी यहाँ पे धूप निकली रहेगी। It will be humid conditions. अब ह्यूमिड कंडीशंस कैसे इफेक्ट करती है बैटर्स को, वैसे क्या हो जाता है, it becomes little bit more difficult grip करने के लिए, पकड़ने के लिए वहां पे थोड़ी सी डिफिकल्टी हो सकती है एंड पिच, पिच थोड़ी स्टिकी हो जाती है, थोड़ा सा बॉल होल्ड करती है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि वेदर का इस बात पर इफेक्ट बन सकता है, कितना मेजर होगा that depends on the conditions on the day. तो ये हुई वेदर की बात। अब पिच की बात करें, वैसे ये एक आसान पिच नहीं होती, कौन से बैटर्स प्रॉस्पर करते हैं जो यहाँ पे सेट हो जाते हैं। एंड हमने इंडिया में काफी ग्राउंड्स में देखा है कि ज्यादातर स्क्वायर डायमेंशन भी शॉर्ट होते हैं, बट यहाँ पे उतने शॉर्ट डायमेंशन नहीं होंगे, स्पेशली अगर पिच थोड़ी सेंट्रल हो। एक साइड आपको दिख रहा है 70 मीटर्स एंड जो स्क्वायर नॉर्थ स्क्वायर साउथ है वो भी 77 72 मीटर्स यहाँ पे आपको दिख रहा है। तो हर साइड यहाँ पे शॉर्ट नहीं होगा एंड स्पिनर्स लंबे साइड से यूज किए जाएंगे। लास्ट ओडीआई जो यहाँ पे था इंडिया ऑस्ट्रेलिया मार्च में, तब भी पिच काफी चैलेंजिंग थी एंड उस गेम में चौदह में से बीस में से चौदह विकेट वहां पे गए थे स्पिन को। सो एक काफी इंटरेस्टिंग मुकाबला यहाँ पे आपको देखने को मिलना चाहिए and I think spin will be the ace. ये हमने देखा था ड्यूरिंग दी आईपीएल। आईपीएल में आप देख सकते हो अहमदाबाद में अगर 2.1 डिग्रीज का टर्न है, 50% ज्यादा टर्न है, तो यही चीज आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इस मुकाबले में भी, बट पिच रिपोर्ट हमेशा की तरह क्रूशल रहेगा।
तो ये हुई कंडीशंस की बात। अब चलते हैं एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवेंस की तरफ। फॉर इंडिया ईशान किशन या शुभमन गिल। ऑब्वियसली गिल के फिटनेस की अब तक कोई कंफर्मेशन नहीं मिली हमें, होपफुली फिट रहे बट अनलाइकली अगर स्पेशली डेंगू के साथ हैं। Rohit Sharma, Virat Kohli, Shreyas Iyer, KL Rahul, Hardik Pandya, Ravindra Jadeja, one between Ashwin and अगर अश्विन को खिलाना है इस वर्ल्ड कप में I don't think there is a better venue than here to start. उनका भी होम ग्राउंड है, प्लस स्पिन ऐसे ही वेन्यू पे एड करेगी। उसके बाद Kuldeep Yadav, Mohammed Siraj and Jasprit Bumrah to round up the attack. Australia की बात करें तो Mitchell Marsh, David Warner, Steve Smith, Marnus Labuschagne मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ स्टार्ट करेंगे। हो सकता है कि स्टोइनिस या ग्रीन भी वहां पे स्टार्ट कर जाएं। Alex Carey, Glenn Maxwell, one between Stoinis और Green, Pat Cummins, Mitchell Starc, Josh Hazlewood and Adam Zampa. अब मुझे लग रहा है कि ये टीम एक स्पिनर शॉर्ट है, हेंस लबुस्कैग्ने के चांसेस वहां पे थोड़े और ब्राइट हो जाते हैं एज वो एज थर्ड स्पिनर आ सकते हैं। इनके सेकंड स्पिनर यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल है जो वापस एक पार्ट टाइमर है, बट पार्ट टाइमर से थोड़ी बेहतर बॉलिंग कर लेते हैं। हमने देखा ओडीआई सीरीज में भी इंडिया को काफी परेशान किया था। तो ये हुई एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन इंडिविजुअल प्लेयर कार्ड्स की तरफ। एंड इंडिविजुअल प्लेयर कार्ड्स के पहले remember to sign up on both these apps. यहाँ पे आपको मिल जाएंगे best benefits, no GST on both and Exchange22 पे no TDS as well. So ensure that you sign up. हमारा रेफर कोड है वहां पे FCP। अब चलते हैं इंडियन टीम के प्लेयर कार्ड्स की तरफ। तो पहला प्लेयर कार्ड हमारे लिए होगा ईशान किशन। ऑब्वियसली बहुत ही फ्लैम्बॉयंट बैटर है, अप टॉप एग्रेसिवली खेलते हैं, बट सेकंड इनिंग्स का रिकॉर्ड खास नहीं है। ऐसी पिच पे क्योंकि बॉल स्टे करके आएगी, होल्ड करके आएगी, उन्हें शॉट मेकिंग इतना आसान नहीं लगेगा एंड इनके Matchups भी कुछ खास नहीं है। तो ओवरऑल फर्स्ट इनिंग्स में अगर बैटिंग करते हैं तो मे बी आप जीएल में ट्राई कर सकते हो, एल्स बेस टीम में इन्हें मैं नहीं लूंगा। फिर चलते हैं यहाँ पे शुभमन गिल। मैं इस कार्ड को अभी के लिए डिस्कस कर रहा हूँ, जस्ट इन केस खेल जाते हैं, बट ऑब्वियसली अनलाइकली उनका खेलना। जो करंट फॉर्म है एकदम टॉप क्लास है। Matchups में थोड़ी सी तकलीफें आ सकती हैं, जिनको भी लेफ्ट आर्म पेस के सामने कभी कभार तकलीफें आती हैं जो मिचेल स्टार्क ऑफर करेंगे। पिच भी ऐसी है कि थोड़ा सा अपने समय लेकर खेलना पड़ता है, बट ऑब्वियसली अभी के लिए अनलाइकली है, खेलते हैं तो बिल्कुल कंसिडर करूंगा। फिर चलिए यहाँ पे रोहित शर्मा की तरफ। अब ऐसे टाइप के खिलाड़ी हैं जिनको स्ट्रोक मेकिंग पसंद है। जो चीज इनके फेवर में जाएगी वो ये है कि टॉप ऑर्डर में खेलेंगे एंड ऐसी ट्रैक्स पे जो टॉप ऑर्डर जब खेलती है तभी बेस्ट बैटिंग के कंडीशंस होते हैं एंड जैसे ही मिडिल ओवर्स आते हैं वैसे ही बैटिंग और डिफिकल्ट हो जाती है। तो वो एक चीज उनके फेवर में जा सकती है एंड ऑब्वियसली क्योंकि समय से खेल रहे हैं, first inning second innings records अच्छे हैं, मिचेल स्टार्क इन्हें कुछ तकलीफें दे सकते हैं। तो ये हुई यहाँ की बात। एंड यस, एक इंटरेस्टिंग स्टैट यहाँ पे, इन्होंने यहाँ पे छह ओडीआईज खेले हैं बट इनका हाईएस्ट यहाँ पे सिर्फ 36 का है। ऑब्वियसली आईपीएल में कुछ परफॉर्मेंस आए हैं नोटेबली, बट ओडीआईज में यहाँ पे अब तक उनकी एक भी 50 नहीं है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा।
अब चलते हैं विराट कोहली की तरफ। ऑब्वियसली जो पिच है इन्हें सूट करनी चाहिए, एज ये स्टार्टिंग में अपना समय लेना पसंद करते हैं। फर्स्ट इनिंग्स रिकॉर्ड अच्छा, सेकंड इनिंग्स रिकॉर्ड अच्छा, Matchups भी अच्छे हैं। ऑब्वियसली इन सबका एक ही जो लीथल थ्रेट होगा वो होंगे एडम जैम्पा। एंड विराट के लिए एक और मैचअप है, बट I am not sure कि पिच उसे एड करेगी कि नहीं, वो हम मैचअप सेक्शन में डिस्कस करेंगे आगे। एंड ऑब्वियसली इन्हें मैं सिर्फ जीएल्स में ड्रॉप करूंगा, एल्स इन्हें ड्रॉप करके बिल्कुल भी मतलब। एंड MyMaster11 पे शुरू हो रहा है कल से वर्ल्ड कप लीडर बोर्ड। नहीं, आपने मिस, मैं मुझे गलत नहीं सुना, ये लीडर बोर्ड शुरू हो रहा है इंडिया के पहले गेम से on eighth October. And world cup धमाकेदार होगा आपके लिए। वहां पे पॉइंट सिस्टम के हिसाब से होगा, तो बेसिकली जिनके भी ज्यादा पॉइंट्स होंगे आप जीएल में ज्यादा से ज्यादा टीम से ज्वाइन करिए एंड उससे आपके चांसेस बढ़ेंगे इस लीडर बोर्ड को जीतने के लिए। कुछ टॉप प्राइजेस हैं यहाँ पे, सो मैक्सिमम टीम्स आप बनाइए ग्रैंड लीग में एंड अपने दोस्तों के साथ पार्टिसिपेट करिए इस वर्ल्ड कप लीडर बोर्ड में। एंड ऑब्वियसली यहाँ पे एक और ऑफर जो चल रहा है वो है इनका इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड। तो जो लोग ज्यादा जीएल्स नहीं खेलते हैं वो इस इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये है एक daily leader board and first prize पे एक आईफोन। सो इंश्योर कि आप पार्टिसिपेट करें इन ऑफर्स में। आप चलते हैं श्रेयस अय्यर की तरफ, जो एक स्पिन बीस्ट है। मिडिल ऑर्डर में ये स्पिन को बहुत अच्छा खेलते हैं एंड बाउंड्री बोनस पॉइंट भी बहुत दे सकते हैं। ये पिच में भी थोड़ा सा स्टार्टिंग में तकलीफें आ सकती है to start on such a track, but फिर काफी स्मूथली खेल सकते हैं। सिर्फ इन, इनका एक और जो बड़ा थ्रेट है वो है शॉर्ट बॉल। एंड ऑस्ट्रेलिया के पास तीन ऐसे वेपन्स हैं जो शॉर्ट बॉल बहुत अच्छा डालते हैं एंड ये एरियल जाना पसंद करते हैं, जो थोड़ा रिस्की हो सकता है। तो अभी के लिए बेस टीम में भी पिक कर जाऊं, बट एक टॉस बेस्ड कॉल रहेगा ये। फिर आते हैं केएल राहुल की तरफ। अब केएल राहुल बहुत ही स्टेबल बैटर हैं, बहुत सारे शॉट्स हैं इनके पास एंड एकदम क्लास एक्ट प्लेयर हैं। बट एक जो इनकी वीकनेस है वो एक nipping in delivery. But obviously Chennai में हम एक्सपेक्ट नहीं करें कि ज्यादा निप इन या निप आउट होगी बॉल। प्लस एक और बात याद रखिए कि ये आते मिडिल ऑर्डर में है, तब तक इतना मूवमेंट नहीं बचता in the ball. So I think एक बहुत ही अच्छी पिक रहेंगे ओवरऑल ये भी, प्लस विकेट कीपिंग पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे। फिर चलते हैं हार्दिक पांड्या की तरफ। लास्ट गेम जो हुआ था यहाँ पे इंडिया ऑस्ट्रेलिया का इन चेन्नई, तब बॉलिंग फर्स्ट इन्होंने काफी विकेट्स भी लिए थे एंड बैटिंग सेकंड भी इन्होंने अच्छा काम किया था। बट इनका जो ओवरऑल करियर एवरेज है वो कुछ खास नहीं है with the bat and with the ball भी थोड़ा अप एंड डाउन रहा है। ऑब्वियसली क्योंकि आपको दोनों डिपार्टमेंट से वैल्यू दे जाते हैं तो आपका फैंटेसी वैल्यू वहां से बन जाता है। एज ऐसे प्लेयर्स ज्यादातर इवन अपने खराब दिनों पे 30 से 40 पॉइंट्स आपको दे ही जाते हैं। उसके अलावा इनकी भी सिमिलर वीकनेस है, short ball close to the body and जब वाइड यॉर्कर्स डाले जाते हैं ये वो बॉल्स को लॉफ्ट नहीं कर पाते, तो वहां पे इन्हें एक्सेलरेशन की तकलीफें हो सकती है इन द डेथ. फिर चले रविंद्र जडेजा की तरफ। ये प्रैक्टिकली इनका होम ग्राउंड है, बहुत सारे मैचेस खेल चुके हैं यहाँ पे चेन्नई के लिए। And obviously sea of yellow तो कल नहीं दिखेगा आपको because it will be a sea of blue.
फर्स्ट इनिंग्स में एक तकलीफ हो सकती है, ये इन्हें क्या तकलीफें होती है वो तब होती है जब बैटर्स इन्हें टेक ऑन करने की कोशिश नहीं करते, उन्हें खेल के निकालते हैं, तब इन्हें ज्यादा विकेट्स नहीं मिलते। उसके अलावा फॉर्म इनका ठीक ठाक रहा है, ज्यादातर कंसर्न्स इनके बैट के साथ रहे हैं। एंड ऑब्वियसली यहाँ जो first and second innings record आपको दिख रहा है, इनका बॉलिंग का रिकॉर्ड दिख रहा है एज ये बॉलिंग ऑलराउंडर है। तो मे बी जब पहले डालते हैं तब आप इन पे चांस ले सकते हैं, बट चेन्नई में मैं वो चांस नहीं लूंगा एज यहाँ पे वेरिएबल बाउंस बहुत है एंड स्पिनर्स को हेल्प भी मिलती है। दूसरे ट्रैक्स पे जहाँ फ्लैट पिचेस है वहां पे इन पे चांस लिया जा सकता है। फिर चलते हैं अश्विन की तरफ। इनका एक्चुअल होम ग्राउंड तमिलनाडु से है ये भी, and India definitely best off spinner है। आपको सिर्फ पिच से ही नहीं मदद देते हैं, इन द माइंड भी जीत जाते हैं। याद रखिए कि जो लास्ट थ्री मैच ओडीआई सीरीज हुआ था वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, एकदम फ्लैट ट्रैक्स पे हुआ था एंड वहां भी ये विकेट्स लेना मैनेज कर गए थे एंड साथ साथ में इकोनॉमी भी ठीक ठाक थी। तो अगर पहले बॉलिंग करते हैं तो डिफेंसिवली खेल के निकाला जाता है इन्हें, बट सेकंड बॉलिंग में बिल्कुल कंसिडर कर सकते हैं। फिर आते हैं कुलदीप की तरफ। अब ये काफी एग्रेसिव बॉलर है, चाहे पहले डाले सेकंड डाले, बहुत फ्लाइट करते हैं बॉल को, हमेशा टर्न ढूंढते हैं एंड उसकी वजह से विकेट्स भी इन्हें मिलते हैं। अब याद रखिए इनका इकोनॉमी कभी कभार ऊपर नीचे हो जाता है, but I don't think fantasy के हिसाब से उससे हमें ज्यादा फर्क पड़ता है, एज आपको पता है कि point system run and wickets की तरफ स्क्यूड है। फिर चले मोहम्मद सिराज की तरफ। I think ऐसे कंडीशन में मे बी इन्हें कुछ खास हेल्प ना मिले, पहले बॉलिंग में फिर भी रिस्की ड्रॉप रहेंगे, एज डेथ में ये और बुमराह ही डालेंगे। सो इस गेम में थोड़े 50-50 पिक बन सकते हैं, बट अभी के लिए प्रॉब्ली इन्हें बेस टीम में लेके जाऊंगा। एंड फाइनली जसप्रीत बुमराह बहुत समय के बाद आ रहे हैं, एक लॉन्ग ले ऑफ, थोड़े बहुत ओडीआईज खेले थे रिसेंटली, ज्यादा विकेट्स नहीं चटकाए इन्होंने ऑफ लेट, बट जो फिगर्स दिखाएंगे उससे आपको नहीं पता चलेगा कि क्या इकोनॉमी एंड क्या इम्पैक्ट से डाला इन्होंने। तो मेरे हिसाब से अभी काफी अच्छी टच एंड फॉर्म में है एंड ऑब्वियसली एक बहुत क्रूशियल रोल प्ले कर सकते हैं, स्पेशली अगर पहले डालते हैं कल इंडिया के लिए। तो ये हुई जसप्रीत बुमराह की बात। अब चलते हैं ऑस्ट्रेलियन टीम की तरफ एंड उन, उनके कौन से बड़े खिलाड़ी कल इम्पैक्ट बना सकते हैं। तो स्टार्ट करेंगे डेविड वार्नर के साथ। एक स्टेबल बैटर है, अपना समय लेके खेलते हैं, बट पावर प्ले में एक जो टैक्टिक हमने देखा है लिमिटेड ओवर्स में इनके सामने, वो है ऑफ स्पिन यूज करना, जिससे थोड़े रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं एंड फिर कभी कभार दूसरे एंड से अपनी विकेट दे जाते हैं। तो कल अगर अश्विन खेलते हैं, डोंट बी सरप्राइज अगर ये टैक्टिक यूज किया जाए। एंड हेंस पिच की रेटिंग इनके लिए थोड़ी अप एंड डाउन है। सेकंड इनिंग्स में कभी कभार अंडर प्रेशर विकेट जल्दी दे जाते हैं। तो ये हुई डेविड वार्नर की बात। फिर चलते हैं मिचेल मार्श की तरफ। ये ऐसे टाइप के खिलाड़ी हैं कि अकेले ऑस्ट्रेलिया को भी जिता सकते हैं और आप, आपको, एंड अगर आप छोड़ोगे तो अकेले हरा भी सकते हैं। बट प्रॉब्लम क्या है कि वैसे इनकी अप्रोच जो होती है बूम या बस्ट की होती है, एकदम स्टार्ट से मारने की कोशिश करते हैं एंड कभी कभार अपना विकेट खो जाते हैं। बट हमने देखा है इन द रिसेंट ओडीआईज थोड़ा अपना समय लेकर खेला था इन्होंने, तो देखते हैं कि कौन सी अप्रोच के साथ आते हैं ये कल। उसके अलावा इनकी जो स्ट्राइक रेट है स्पिन के सामने 20 से 30% यहाँ पे गिर जाती है। तो याद रखिए कि अगेन इनके सामने भी स्पिन यूज किया जा सकता है in the power play, and इससे अश्विन के chances in the power play become even brighter. Jadeja and Kuldeep को हम वैसे ज्यादा देखते नहीं इन द पावर प्ले, तो ये एक पिच बेस्ड पिक रहेंगे कल।
फिर चलते हैं स्टीवन स्मिथ की तरफ, अपना समय लेके खेलते हैं एंड बड़े स्कोर्स के लिए जाने जाते हैं। मेरी टीम में डेफिनेटली रहेंगे कल and even though pitch might be tricky, I think कि इनका काम यहाँ पे कल हो सकता है। Matchups भी काफी अच्छे हैं इन फ्रंट ऑफ इंडिया। फिर चले मानुस लाबुस्कैग्ने की तरफ, ये इनका वैल्यू कल बॉल के साथ भी हो सकता है, not only with the bat. And थोड़े बहुत ट्रबल्स रहे हैं इनके on slow decks even in test matches, but interesting रहेगा देखने को कि कहाँ स्लॉट इन होते हैं in case he plays, and in that case फिर हम कॉल ले सकते हैं कि इन्हें खिलाया जाए हमारी टीम में या नहीं। ग्लेन मैक्सवेल की बात करें, ये होंगे टीम के सेकंड स्पिनर। अब इंडियन कंडीशंस में ये एक बहुत क्रूशियल पॉइंट बन जाता है, एज इवन दो ये लोअर इन द ऑर्डर आएंगे, ये आपको पांच से छह ओवर करते हुए दिख सकते हैं हर गेम में। अगर वो पांच से छह ओवर अच्छे जाए तो दस के दस पूरे ओवर भी किए जा सकते हैं। तो वाइल बैट में इनकी एक बड़ी लाइबिलिटी होती है कि आके शॉट आफ्टर शॉट खेलते हैं, बट अगर आपके दोनों डिपार्टमेंट से वैल्यू दे रहे हैं एंड वैसे कैचिंग पोजीशंस में रहते हैं तो वो हिसाब से बेस टीम में ड्रॉप करना मुश्किल है। ग्रैंड लीग्स में ऑब्वियसली ऐसे प्लेयर्स पे रिस्क ले सकते हो, एज जब ये नहीं चलते तो फिर बहुत दिनों पे कुछ भी नहीं देखे जाते हैं। फिर चलते हैं एलेक्स कैरी की तरफ। इनका रिसेंट फॉर्म भी खराब है, पिच भी इनके हिसाब की नहीं है एंड फर्स्ट इनिंग्स में भी इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। प्रॉब्ली इनकी भी गलती नहीं है, इस काफी समय ये बहुत ही ज्यादा लो आते हैं in the batting order and cameos खेलने का ही मौका मिलता है इन्हें। तो ये हुई एलेक्स कैरी की बात। मार्कस स्टोइनिस या कैमरन ग्रीन में से एक खेलना का प्लेइंग इलेवन में लाइकली है। अब मेरे हिसाब से स्टोइनिस खेलेंगे एज इनके पास ये कटर्स हैं जो चेन्नई के ट्रैक पे हेल्प करने चाहिए एंड ये ऐसे बॉलर हैं जो पावर प्ले में भी डाल सकते हैं, डेथ में भी डाल सकते हैं। ऑब्वियसली इनका जो रोल होगा इस टीम में ज्यादा मिडिल ओवर्स में होगा, चाहे विद द बैट हो या with the ball, and definitely consider किए जा सकते हैं। अब यहाँ पे टिक नहीं, हैंड का मार्क होना चाहिए था, that has not been change, but yes I think consider करूंगा इन्हें मैं, but based on the toss. अगर ये सिक्स बॉलर हैं तो बिल्कुल कंसिडर किया जाएगा। फिर चलते हैं कैमरन ग्रीन की तरफ। सेकंड इनिंग्स में रिकॉर्ड अच्छा है, उसके अलावा जो Matchups हैं, फॉर्म है, सब कुछ इनके फेवर में नहीं है। लास्ट जो वार्म अप मैच था वहां पे अच्छा खेल के आए थे, बट उसके अलावा जो इंडिया वाली सीरीज थी वहां पे एक भी इम्पैक्टफुल नॉक इनसे नहीं देखा। एंड जो इनकी बॉलिंग भी है ऐसी है कि जहाँ पे पिचेस पे पेस एंड बाउंस है वहां पे ज्यादा काम आते हैं, मे बी ऐसे ट्रैक पे कुछ खास काम ना बने इनका। फिर चलें पैट कमिंस की तरफ। फर्स्ट सेकंड इनिंग्स रिकॉर्ड अच्छा है, ऐसे टाइप के hit the deck sort of bowler जो बाउंस पे ज्यादा रिलाई करते हैं, जो हमें पता है चेन्नई में कुछ खास नहीं है, तो कल ये भी एक टॉस बेस्ड कॉल होंगे। एक और बात याद रखिए कि अगेंस्ट ऑल टीम्स अगर आप कंपेयर करें, जो टीम्स के सामने उन्होंने फाइव या ज्यादा ओडीआईज खेले, इनका जो वर्स्ट स्ट्राइक रेट है वो इंडिया के सामने इकतालीस का, जो बेसिकली ये मतलब है कि one, one and half wicket he average करते हैं इंडिया के सामने, तो वापस रिस्क लिया जा सकता है।
फिर इसके पहले ये बात याद रखिए कि Exchange22 का लीडर बोर्ड भी करंटली लाइव है। यहाँ पे ट्विन लीडर बोर्ड्स दिख रहे हैं आपको एंड कुछ टॉप प्राइजेस हैं यहाँ पे भी, तो इंश्योर आप साइन अप कर ले with the link in the description of the video. And like you like I told you at the start, यहाँ पे ना होगा जीएसटी ना होगा टीडीएस, तो इंश्योर कि आप साइन अप करें इस ऐप पे। अब चले मिचेल स्टार्क की तरफ। लेफ्ट आर्म पेसर है, हमें पता है इंडिया का क्या रिकॉर्ड है लेफ्ट आर्म पेस के सामने अप टॉप, तो ये काफी तकलीफें पैदा कर सकते हैं। एंड uh, उसके अलावा इनके पास एक बहुत ही अच्छा इन सीयरिंग यॉर्कर है। सिर्फ एक चीज है कि ऐसे कंडीशन में कभी कभार में सेकंड बॉलिंग में मे बी इन्हें कुछ खास हेल्प ना मिले एंड बैटर्स इनके इन्हें निकाल के खेलने की कोशिश करें, तो एक टॉस बेस्ड कॉल रहेगा इन पर भी। फिर चलते हैं जॉश हेजलवुड की तरफ, मे भी कुछ खास हेल्प ना मिले, प्लस एशिया में इनका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, एक भी विकेट पर मैच नहीं एवरेज करते हैं, तो ऐसे टाइप के बॉलर जो लाइन एंड लेंथ पे रिलाई करते हैं। हमने देखा था ये even in the IPL death. And एक और प्रॉब्लम ये है with this Australian pace attack, क्योंकि साथ में तीनों खेले ही नहीं है इन अ लॉन्ग टाइम, हमें ये भी देखना जरूरी है कि किस फेज में कौन यूज होगा। अब अगर ये डेथ में आते हैं 4 से 5 ओवर करने हैं, तो फिर, फिर भी maybe from the next game मेरी टीम में ये जगह ढूंढ लें, तो बेस्ड ऑन द टॉस या अगर हमें कोई इन्फॉर्मेशन मिल जाए वो हिसाब से इन्हें टीम में लिया जाए। फाइनली एडम जैम्पा, बहुत ही अच्छे नंबर्स हैं इनके वर्सेस इंडिया। अब जो सारे इंडियन बैटर्स हैं इन्हें 3 से 4 बार आउट हो चुके हैं, स्पेशली जो टॉप ऑर्डर है except for Gill, and strike करते हैं इनके सामने 90 टू 100, तो ऐसा नहीं कि स्ट्राइक रेट बहुत कुछ खास खराब है, बट काफी बड़ा इम्पैक्ट ये बना सकते हैं, स्पेशली अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं, क्योंकि तब इंडियन बैट्समैन फोर्स्ड होंगे to strike at him under pressure. तो ये हुई एडम जैम्पा की बात। एंड अब बात कर लेते हैं कुछ क्रूशियल Matchups की। जैम्पा की मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ एंड उनके 4 से 5 Matchups हैं, तो डिस्कस करके मतलब नहीं है, सबके सामने स्ट्राइक रेट 90 टू 100 के रेंज में है। बट कुछ 2-3 इंटरेस्टिंग Matchups जो मुझे लगे, विराट कोहली वर्सेस जॉश हेजलवुड 4 बार आउट हुए हैं एंड यहाँ पे आपको स्ट्राइक रेट दिख रहा है सिर्फ 63 का। डेविड वार्नर वर्सेस कुलदीप, यहाँ पे स्ट्राइक रेट ठीक ठाक है, बट अगर आप डेविड वार्नर को सीवीसी बनाने की सोच रहे हो इस मैचअप का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। एंड एक और जो मैचअप है स्टीव स्मिथ वर्सेस हार्दिक, अब वाइल यहाँ पे स्ट्राइक रेट काफी अच्छा है, 5 बार आउट हो चुके हैं एंड बॉल्स भी यहाँ पे सिर्फ 75 है, तो इन अप्रोक्सीमेटली एवरी 15 बॉल्स ही एक बार आउट हुए हैं एंड आएंगे भी ऐसे फेज में जब हार्दिक बॉलिंग करेंगे। सो, अगर आपको जीएल में चांस लेना है स्टीव स्मिथ को ड्रॉप करने का, उन टीम्स में भी आप हार्दिक को ज्यादा इंपॉर्टेंस दे पाओ। अब चलते हैं हमारे आज के बेस टीम की तरफ। एंड बेस टीम के पहले यहाँ पे आपको दिख रहा है जो फ्री कॉन्टेस्ट जिसकी मैंने बात की, 20,000 का फर्स्ट प्राइज एंड 3 टीम्स के साथ आप ज्वाइन कर सकते हो, तो इंश्योर कि आप अभी के अभी ये फ्री गिव अवे ज्वाइन कर लें। स्टार्ट करें विद कीपिंग सेक्शन, केएल राहुल यहाँ पे सबसे ऑब्वियस पिक, ईशान किशन एक जीएल पिक है, जब पहले बैटिंग करते हैं आप इन्हें ट्राई कर सकते हो।
बैटर्स की बात करें, विराट एंड स्टीव स्मिथ, ये दोनों हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स इस गेम के। उसके अलावा जो बाकी के पिक्स हैं मैं टॉस बेस लूंगा एंड अभी के लिए ऑलराउंडर्स एंड बॉलर्स के बाद इन प्लेयर्स तक वापस आऊंगा। ऑलराउंडर्स की बात करें, जैसे मैंने कहा ग्लेन मैक्सवेल को आप नहीं छोड़ोगे, हार्दिक पांड्या भी सिर्फ एक जीएल रिस्क है एंड रविंद्र जडेजा ऐसी कंडीशंस में क्रूशल होने चाहिए। अश्विन अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं कुछ टीम्स में उन्हें भी ट्राई कर सकते हो and Stoinis if he bowls first. फिर आते हैं बॉलर्स की तरफ, जसप्रीत बुमराह, मिचेल स्टार्क, इन दोनों को छोड़ना अनलाइकली है। Maybe Mitchell Starc if he bowl second, but I don't think मैं वो चांस लूंगा अभी के लिए। Kuldeep Yadav obviously potent in both conditions and Adam Zampa based on his numbers. तो ये जो प्लेयर्स हैं काफी क्रूशियल होंगे इस गेम में। Obviously covers all your important players. अभी जो आपका जो लास्ट पिक होगा यहाँ से, अगर स्टोइनिस खेलते हैं आई थिंक एक डिसेंट पिक बन सकते हैं। हमें पता है कि कोई भी बैटर यहाँ पे कभी भी गिर सकता है एंड अगर नहीं खेलते स्टोइनिस या ग्रीन उस स्लॉट में तो मिचेल मार्श पे आ जाएगी वो रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो अभी के लिए इस स्लॉट में एज अ प्लेस होल्डर मैं डाल रहा हूँ मिचेल मार्श को, but based on the toss and conditions वो, वो डिसीजन लिया जा सकता है। मोहम्मद सिराज अगर पहले बॉलिंग करते हैं तो उन्हें भी स्लॉट इन किया जा सकता है। Same for if not Siraj then Cummins और हेजलवुड वाइल बॉलिंग फर्स्ट। तो इन बातों का ध्यान रखिएगा। अब चलते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की तरफ। I think while Virat and Steve Smith are the safe choices to go with, आप दूसरी कौन सी चॉइसेस को कंसिडर कर सकते हो? Ravindra Jadeja, Hardik Pandya and Glenn Maxwell. More Glenn Maxwell and Hardik Pandya and Ravindra Jadeja as spin conditions में ये दोनों का काम काफी इंपॉर्टेंट बन जाएगा। अभी के लिए मैं जा रहा हूँ with Steve Smith and Virat Kohli. Post the toss एक कॉल लेंगे कि हमारे जो फाइनल पिक्स कौन से हैं एंड काफी बैलेंस टीम लग रही है मुझे। ये जो इंपॉर्टेंट पिक्स है मैंने दोनों टीम्स के यहाँ पे कवर किए हैं बेस्ड ऑन जो हमने अब तक डिस्कशन की। अब चलते हैं grand league grand league options की बात कर लें यहाँ पे रविंद्र जडेजा स्पेशली जब सेकंड बॉलिंग करते हैं, Zampa while bowling second and Kuldeep in both situations. अभी तक लो पिक्स हैं, मे बी जब तक मैच की डेडलाइन आए तब तक हाई हायर पिक्स ये बन जाए। High select drop risk bomb Siraj when bowling second, David Warner specially when batting second, हम नंबर्स वहां पे देख चुके हैं। एंड पांड्या अगर इंडिया तीन स्पिनर्स एक्चुअली फील्ड करती है तो जीएल में रिस्क आप बिल्कुल ले सकते हो। एज फिर क्या हो जाएगा, Siraj and Bumrah will become the more important pacers and unless Siraj या बुमराह का एकदम एक खराब दिन जाए, मे बी पांड्या को कुछ खास ओवर्स ना मिले इन दीज कंडीशंस। तो उस बात का ध्यान रखिएगा। GL CVC options, batting first Ravindra Jadeja and Glenn Maxwell, already बता चुका हूं क्यों। Both Virat and Steve Smith just based on class and batting second bowling first. I feel ये एक बहुत ही बड़ा सिनेरियो है कि स्पिनर्स मिडिल ओवर्स में पूरा प्रेशर बनाए एंड फिर डेथ में आके जसप्रीत एंड सिराज विकेट्स ले लें। तो हेंस यहाँ पे आपको दिख रहे हैं Bumrah batting second which also means bowling first. तो ये है मेरी आज की picks for the grand league. उसके अलावा इंश्योर आप ज्वाइन करें हमें at the rate fantasycricpro on Telegram and Twitter. जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support.